हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल great people में। और आज अपने बात करने वाले हैं महान योद्धा Prithviraj Chauhan के बारे में। आज अपने उनके जन्म, परण और मरण तीनों के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उनके जन्म के पीछे भी कुछ अलग ही मिस्ट्री है। कुछ लोग कहते हैं कि उनका जन्म 1168 में हुआ था और कुछ लोग कहते हैं कि 1163 में हुआ था। पर अकॉर्डिंग टू Prithviraj महाकाव्य उनका जन्म 1 जून 1163 गुजरात पाटन में हुआ था। और पढ़ाई तो उन्होंने लगभग सारे ही सब्जेक्ट पढ़ लिए थे। उनको कोई भी किताब मिलती थी वो हर कुछ नया सीखना चाहते थे और उनको सिंगिंग और पेंटिंग में भी शौक था। और Prithviraj जब तेरह साल के थे तभी उनके पिता की मृत्यु हो गई। और आपने prithviraj chauhan की बहादुरी के कई किस्से सुने होंगे। उसमें से एक आपको हम बता रहे हैं कि उन्होंने एक बार बिना किसी हथियार के एक शेर को मार गिराया था। जी हाँ, उन्होंने बिना हथियार के एक शेर को मार गिराया था। और जब उनके दादाजी अंगम को ये बात पता चली तो उन्होंने उसको Delhi का उत्तराधिकारी बना दिया। Delhi का उत्तराधिकारी बनने के बाद Prithviraj ने किला Rai Pithora बनवाया और prithviraj chauhan उनकी विशाल सेना के लिए भी जाने जाते हैं। उनकी सेना में लगभग 300 से भी ज़्यादा हाथी, 3 लाख से भी ज़्यादा सैनिक और कई सारे घुड़सवार मौजूद हैं। और जैसा कि आप सब जानते हैं, prithviraj chauhan बहुत ही बहादुर है। और prithviraj chauhan और उनके फ्रेंड चंद्रवरदाई ने दोनों ने मिलकर Prithviraj रासो की रचना की। Prithviraj chauhan का साम्राज्य बहुत ही तेजी से बढ़ रहा था और इसीलिए मुगलों की उन पर कड़ी नजर थी। और उसमें से मोहम्मद गौरी, जिनका नाम आपने काफी बार सुना होगा, उन्होंने कई बार उसे हथियाना चाहा। पर जैसा कि आप सब जानते हैं, Prithviraj बहुत ही बहादुर थे। उन्होंने मोहम्मद गोरी को अपना राज्य हथियाने नहीं दिया। और अलग-अलग सूत्रों के हिसाब से मोहम्मद गोरी कई बार हार चुके हैं। कईयों के हिसाब से 3 बार, कईयों के हिसाब से 20 बार, कईयों के हिसाब से 23 बार और कईयों के हिसाब से 7 बार। पर आपने सबसे फेमस नंबर सुना होगा 17 बार। जी हाँ, 17 बार मोहम्मद गोरी को prithviraj chauhan ने 17 बार हराया और 18वीं बार मोहम्मद गोरी ने prithviraj chauhan को हरा दिया। और prithviraj chauhan ने उनको 17 बार बख्श दिया क्योंकि वो बहुत ही दयालु थे। पर गौरी ने ऐसा नहीं किया। गौरी ने उन्हें किडनैप किया और उनको किडनैप करने के साथ साथ ही उनके फ्रेंड चंद्रवरदाई को भी किडनैप कर लिया और उन्होंने prithviraj chauhan के साथ बहुत ही घिनौना सलूक किया। उन्होंने गरम गरम सलिए से उनकी आंखें फोड़ दी। पर फिर भी prithviraj chauhan हार नहीं माने और उन्होंने गौरी को मारने का एक प्लान बनाया। और प्लान कुछ ऐसा था, चंद्रवरदाई ने गौरी से कहा कि prithviraj chauhan की आखिरी इच्छा पूरी की जाए। और फिर जब गौरी ने prithviraj chauhan से उनकी आखिरी इच्छा पूछी, prithviraj chauhan ने कहा कि मैं अपनी कला दिखाना चाहता हूँ कि मैं शब्द भेदी बाण चलाना जानता हूँ। और उन्होंने ये पूरा का पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज किया। और जब ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया तो स्टार्टिंग में ही चंद्रवरदाई ने एक श्लोक कहा, चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण तक ऊपर सुल्तान मत चूके चौहान। और ये श्लोक कहते ही गौरी ने वाह वाह किया और prithviraj chauhan ने उनकी वाह वाह की आवाज़ सुनते ही अपना शब्द भेदी बाण चलाया, गौरी को मार गिराया। और उसके बाद prithviraj chauhan और चंद्रवरदाई उनके सिपाहियों के हाथ नहीं मरना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने एक दूसरे को मार गिराया। और अब अपने Prithviraj की लव लाइफ के बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, पहले के ज़माने में छोटे-छोटे की ही शादी कर दी जाती थी और इसी वजह से prithviraj chauhan की भी 11 वर्ष में ही शादी कर दी गई थी। और उन्होंने फिर 11 वर्ष के बाद 22 वर्ष तक हर एक साल एक शादी की और इसी तरह से उनकी 11 रानियाँ थी। और पर वो जब 26 साल के थे, उन्होंने Sanyogita से शादी की, जो उनकी सबसे फेवरेट रानी थी, जो कन्नौज के राजा जयचंद की बेटी थी। और जब उनको पता चला कि prithviraj chauhan मर गए हैं तो उन्होंने भी खुद को मार गिराया। कुछ ऐसे थे हमारे prithviraj chauhan, और जिनको हम आज भी याद करते हैं और उनकी याद में अब एक मूवी भी बनने जा रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप हमारे प्रोडक्ट्स चेक करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तब तक के लिए ध्यान रखिए और खुशियाँ बांटिए और नॉलेज।